प्रिय दर्शकों नमस्कार। आज आप सभी के समक्ष जन्म कुंडली का निशुल्क अध्ययन करने के लिए मैं उपस्थित हुआ हूं। आपके समक्ष जन्म कुंडली में लेकर आया हूं। आज इन जन्म कुंडलियों का मैं अध्ययन करूंगा, इनसे जुड़े जो प्रश्न है उसका उत्तर तो दूंगा ही, साथ में अगर आप भी अपनी जन्म कुंडली का अध्ययन अगर करवाना चाहते हैं तो प्रत्येक रविवार को आपको इससे जुड़ी वीडियो मिलती है। आपको बस उसके लिए एक ही काम करना है कि आपकी जन्म की तारीख, समय और स्थान, साथ में हो सके तो अपना नाम या फिर आप आ, मेल या फीमेल उसमें लिख दे, जिससे कुंडली का अध्ययन करना आसान रहे। और साथ में अपना एक जो प्रमुख प्रश्न हो वो भी अगर आप साथ में लिख देंगे, तो आप प्रत्येक वीडियो में लिख दिया करें, ताकि जब आगे रविवार को अध्ययन किया जाए तो उसमें आपकी कुंडली का कुंडली को सम्मिलित करके उसका अध्ययन हो सके। तो आप ऐसा किया करें। बाकी आइए आज हम जो जन्म कुंडली में लेकर आया हूं उनका अध्ययन करते हैं। सबसे पहली कुंडली आप देख ही पा रहे एक जातिका की कुंडली है। कुंडली की डिटेल्स तो ऊपर है, आप देख पा रहे हैं। इसमें बनी है कुंभ लग्न और मीन राशि की कुंडली। दोनों का प्रभाव देखा जाए तो दोनों के कारण बहुत अधिक सोचना, कल्पना करना, चिंता करना स्वभाव में रह सकता है, क्योंकि वायु और जल का प्रभाव यही काम करता है, अधिक सोचना कल्पना करना बढ़ा देता है। लग्न का स्वामी अपने से बारहवें में है, लेकिन अच्छी बात है अपनी ही राशि में है और वक्री अवस्था में है, जिसके चलते ये जरूर है कि शनि बलवान रहेगा। अब बलवान शनि का अपना काम है थोड़ा खर्च करना, डीले करना, ज्यादा मेहनत करवाना, वो काम शनि का है। लेकिन ठीक है, ओवरऑल फिर भी प्रभाव इसमें कोई लग्नेश के चलते रुकावटें तो काम में नहीं आएंगी। एक और बात क्या है इसमें कि यहाँ सप्तम में गुरु विराजित है सिंह राशि में, और गुरु ऊपर लग्न को देखता भी है, तो लग्न को गुरु जब देखे तो ये अच्छा होता है, ज्ञान के लिए, तरक्की के लिए, अपनी बुद्धि से आगे बढ़ने के लिए, सफलता के लिए अच्छा होता है। ऊपर से एक और बात आप इस कुंडली में देख पा रहे होंगे, मैंने कहा था जब भी शनि मकर राशि में हो, वृषभ राशि में हो, कन्या राशि में हो, तो ऐसा शनि जीवन में बहुत निचली स्थिति से चालू करवाता है और जीवन में धीरे धीरे करके अच्छा एक पदमान सम्मान देता है। हालांकि बारहवां भाव भी है यहाँ पर, तो बारहवां भाव जैसा मैंने इसका प्रभाव कहा था कि इसमें ज्यादा चाहते रहती नहीं है फिर, तो ये संभव है कि ये शनि मतलब एक उदासीनता भी जीवन में दे। यहाँ गुरु भी सप्तम में है तो वैवाहिक जीवन में उदासीनता देने वाला काम भी ये गुरु कर सकता है। तो कहने की बात एक ही है कि इसमें जो प्रभाव है ग्रहों का वो एक ही चीज करता है कि यहाँ पर ये जो शनि की स्थिति ऐसा नहीं कि कोई खराब है, अच्छी स्थिति है, लेकिन उम्र बढ़ने के साथ में उदासीनता वाला प्रभाव और जो एक मोह माया से दूर करने वाला प्रभाव है वो भी इसमें आ सकता है, जो इस कुंडली के अनुसार अधिक नजर भी आता है। लेकिन एक बात यहाँ पर देखी जाएंगी तो कुंडली के अंदर ग्रह योगों का प्रभाव मजबूत है। गुरु भी इस कुंडली के अंदर कौन है, तो वो भाग्य अपने लाभ का स्वामी है और धन का स्वामी है। दोनों स्थिति में सप्तम में होना तरक्की को बढ़ाता है, जीवन में आगे बढ़ने के योग बढ़ाता है, तो अच्छी बात है। ये यहाँ पर पंचम में भी अच्छे ग्रह बैठे हैं। शुक्र की दशा इनको लंबे समय से चल रही है, 2005 से शुक्र की महादशा चल रही है। शुक्र देखा जाए तो कुंभ लग्न में अच्छा ग्रह होता है, ठीक है, सूर्य से अस्त है, दो पापक ग्रहों के साथ है, उसकी एनर्जी में कमी जरूर आई है, लेकिन ओवरऑल फिर भी देखेंगे आप तो शुक्र एक ऐसा ग्रह है जो प्रभाव इस कुंडली में अच्छा देने वाली स्थिति में आता है। यह है कि राहु के नक्षत्र में है तो भी कोई सी दिक्कत की बात नहीं है, राहु भी लाभ में है तो इच्छा पूर्ति को बढ़ाता है, ठीक है, मन में कंफ्यूजन, चिंता, उलझन बढ़ाता भी है। और ये भी है कि चलो मतलब अधिकतर वो रिलेशनशिप वगैरह में जोड़ने का काम भी करे, लेकिन वहां धोखा भी करवाए, प्रॉब्लम भी क्रिएट करवाए, मानसिक चिंता भी प्रदान करे, भ्रम भी प्रदान करे, अन्य से धोखा वाला प्रभाव भी राहु देता है तो वो भी प्रदान करे। इस दशा में पॉसिबल है ये सब प्रभाव मिला हो। लेकिन अच्छी बात क्या है कि चूंकि शुक्र यहाँ पर भाग्य का स्वामी है, जिसके चलते ये शुक्र यहाँ पर इनको करियर में आगे बढ़ाने वाला प्रभाव देगा, स्वयं के दम पर कुछ अच्छा करने वाली स्थिति निर्मित करके देगा। तो इसलिए ये कोई दिक्कत की बात नहीं है, प्रभाव अच्छा है इसमें, आगे बढ़ने के लिए, तरक्की के लिए अच्छा है। हाँ ये भी है कि देखो वैसे जब नवम का स्वामी पंचम में हो तो मैंने बताया था कि जीवन में संतान होने के बाद भी भाग्योदय होता है, संतान होने के बाद भी तरक्की बढ़ती है, तो वो प्रभाव तो है इनकी कुंडली में। लेकिन फिर भी मैं कहूंगा कि देखो इस कुंडली के अंदर सप्तम भाव में, मतलब ये पंचम का जो स्वामी है वो छठे में है, शनि की दृष्टि में शनि बुध आमने सामने है। वैवाहिक जीवन के लिए इतना बढ़िया नहीं होता ये योग। यहाँ गुरु भी जैसा मैंने कहा थोड़ा अरुचि वाला प्रभाव ही है गुरु के अंदर, तो थोड़ा कमजोर असर विवाह के लिए, संतान के लिए थोड़ा कमजोर आता है। लेकिन ओवरऑल करियर के लिए कुंडली को मैं देखता हूँ तो कुंडली का प्रभाव अच्छा है। दशम का स्वामी अपनी राशि में ही बलवान होकर बैठा है, तीसरे में मंगल कारक भी होता है, इसीलिए आप देखेंगे तो ये मंगल सबसे बलवान है इस कुंडली के अंदर, आ, मतलब मजबूती में आता है। ऊपर से तत्व के आधार पर अगर आप इस मंगल को देखेंगे तो वर्गोत्तमी होता है, यानी नवमांश में देखेंगे आप सिंह राशि में जाता है तो सिंह राशि भी तत्व के आधार पर मजबूत प्रभाव देती है मंगल के लिए, और दशम में वहां भी तो मंगल को देखेंगे तो मंगल सबोर बलवान हुआ है, इसलिए मंगल की स्थिति खराब नहीं है, तो इसे करियर में तरक्की के लिए, सफलता के लिए अच्छा है। अभी आप देखेंगे शुक्र में केतु चल रहा है। अभी यहां पर आप देखेंगे कि मई के अंदर गुरु का गोचर यहां होने वाला है। अब ये गुरु क्या क्या करेगा, वैसे तो आगे इस पर विस्तार से आपको वीडियो मिलेगी, लेकिन गुरु यहां बैठकर क्या करेगा, गुरु यहां बैठकर इस चंद्रमा को, यहां छठे भाव को, दशम भाव को, अष्टम भाव को, बारहवें भाव को, इन सबको तो एक्टिव करने वाला है। और जब इन सबको एक्टिव करने वाला है तो क्या होगा इससे, इन सबसे ये होगा, वैसे लाभ भाव भी गुरु की राशि है, मुख्य राशि है, तो ये भी एक्टिव होंगी। तो होगा क्या कि जब छह यहाँ पर दूसरा छठा दसवां भाव एक्टिव हो रहा है, ग्यारहवां एक्टिव हो रहा है, तो ये दूसरा छठा दसवां ग्यारहवां भाव इन्हें जीवन में आगे बढ़ाएगा। कैसा आगे बढ़ाएगा कि इनको करियर में प्रमोशन मिले, तरक्की मिले। कब से? गुरु एक मई से जाएगा, एक मई से अगले साल की मई तक रहेगा। वैसे तो लंबा समय है ये, 2025 के मई तक का समय है, लेकिन इसमें दशाओं का प्रभाव आप देखिए। दशा में कौन चलता है? दशा में शुक्र में केतु चल रहा है। अब शुक्र में केतु का एक बड़ा काम है परिवर्तन करवाना, चेंज करवाना, इसका बड़ा काम है। तो ये संभव है कि न केवल क्योंकि अष्टम भाव भी एक्टिव था, बारहवां भी एक्टिव है, मतलब होगा अभी गुरु जब यहाँ पर जाएगा मई के अंदर, तो गुरु के यहाँ आ जाने से आगे देखने को मिलेगा कि जब एक्टिवेशन होगा तो ये शुक्र में केतु की दशा परिवर्तन करवाए, परिवर्तन करवाए इन द सेंस कि प्रमोशन तो मिले लेकिन साथ में ट्रांसफर भी हो, थोड़ा चेंज भी आ जाए जीवन में, वो पॉसिबल है। अष्टम भाव बड़े ट्रांसफॉर्मेशन का भी है। गुरु जो है अपने भाव से बड़े, मतलब देखा जाए तो गुरु से उसका जो स्वयं की राशि है वो अष्टम में जाएंगी, तो इसी अवस्था में बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन इस समय घर को लेकर, घर चेंज होना, जगह चेंज होना, जहां पर है वहां इन्वायरमेंट चेंज होना, वो पॉसिबल है। इसके अलावा करियर में भी चेंज आता नजर आता है इस समय पर, वो पॉसिबल स्थिति बनती है। और विशेषकर शुक्र में केतु का समय भी लग गया है तो वो भी इस तरह के प्रभाव को बढ़ा रहा है। पंचम भाव मजबूती के लिए, मतलब मान सम्मान के लिए होता है, करियर में प्रमोशन के लिए भी होता है। तो शुक्र सूर्य केतु है यहाँ पर, तो केतु के प्रभाव से सूर्य भी एक्टिव हो गया है, जो कि सप्तम को गुरु को एक्टिव करेगा और यहाँ आगे बढ़ाने का ही काम करेगा। तो इसलिए ये बात तो है कि इसमें शुक्र में केतु के अंदर प्रमोशन के योग प्रबल है, क्योंकि यहाँ पर नवमांश में भी देखो सूर्य केतु साथ में है, तो योग तो मतलब मजबूती वाली स्थिति में है। अब यहाँ अगर हम देखेंगे कि ज्यादा प्रभाव कब बनता है, तो इसमें आप देख पा रहे हैं अभी शुक्र ही चल रहा है, तो शुक्र में तो इतना मजबूत योग नहीं है, दशम से इसका संबंध इतना मजबूत नहीं आता, तो इसलिए ये शुक्र वाला प्रभाव तो कैंसिल कर देते हैं। इसके बाद सूर्य देखे तो 29 मई से 20 जून का समय है। सूर्य अच्छा ग्रह होता है, सूर्य हालांकि दशम से इसका भी लिंक नहीं, लेकिन केतु से है, तो मई में यूं भी गुरु का गोचर लग जाएगा, तो लगभग देखा जाए तो 29 मई से जून तक का जो समय है मजबूत है ये समय। इस बीच आगे बढ़ने के लिए, कोई प्रमोशन मिलने के लिए परिवर्तन भी संभव है, लेकिन मिलने के लिए स्थिति अच्छी है। फिर मंगल में प्रभाव भी अच्छा था, मंगल यहाँ नवमांश के दशम में है, दशमांश में भी अच्छी स्थिति में मंगल है, छठे में जाता है लेकिन अच्छी अच्छी अवस्था में है। तो एक बात देखने को मिलेगी कि जो मंगल की दशा रहेंगी यहाँ पर 25 जुलाई से लेकर 19 अगस्त तक, ये ऐसा समय है जिसमें परिवर्तन निश्चित है। मतलब यहाँ देखेंगे तो ये जो तीसरा भाव है एक्टिव हो जाएगा। तीसरा भाव देखो शुक्र केतु और उससे तीसरा भाव, तो ये तीसरा भाव यहाँ पर परिवर्तन दर्शाता है, किसी प्रकार का चेंज, ट्रांसफर या प्रमोशन, क्योंकि दशम का भी एक्टिवेशन है तो ट्रांसफर और प्रमोशन दोनों साथ में हो जाए, पॉसिबल है ये स्थिति। मंगल में ज्यादा प्रभाव नजर आता है, मतलब सूर्य से मजबूत यहाँ पर मंगल है। हाँ, लेकिन कई बार होता है कि कुछ जगह पर इसी समय अवधि पर कुछ प्रमोशन होने की स्थिति रहती है, तो वो पॉसिबल है कि इस बीच हो जाए, लेकिन या तो कुछ आगे बढ़ने में या फिर उसमें आगे ट्रांसफर वगैरह की स्थिति मंगल में बने, वो पॉसिबल है। गुरु भी हालांकि अच्छा है, लेकिन मेनली सूर्य और मंगल ये दो समय यहाँ पर ये कहा जा सकता है कि प्रमोशन के लिए बहुत बढ़िया आता है, तरक्की देने वाला प्रभाव इनके लिए दर्शाता है, तो इसलिए ये समय इनके लिए अच्छा आता है जिसमें इनको प्रमोशन मिलेगा। बाकी तो ओवरऑल कुंडली का प्रभाव देखेंगे तो अच्छा है, प्रभाव आगे बढ़ाने वाला है। बस इसमें जो अधिक चिंता करने वाला प्रभाव अभी साढ़े साती का असर भी है थोड़ा, और डीले वाला प्रभाव जो कई बार महसूस होता हो, उसके लिए मेडिटेशन करना, गरीब लोगों को कुछ खाने की वस्तु देना। बारहवें भाव में शनि है तो खीर का दान करना पूर्णिमा अमावस्या के दिन किसी गरीब व्यक्ति को सबसे बढ़िया रहेगा इनके लिए, और ये काम इन्हें जीवन में आगे बढ़ाएगा। आगे सूर्य की दशा है, सूर्य मैं समझता हूँ इस कुंडली में वैसे तो कोई कारक ग्रह नहीं होता, शुक्र जैसा ग्रह तो नहीं आता कि शुक्र जैसा इसमें प्रभाव दे, लेकिन सूर्य फिर भी खराब नहीं है, केतु के साथ मजबूत अवस्था में है, तो यही देखने को मिलेगा ये जो सूर्य की स्थिति है ये इन्हें आगे जीवन में लाभ जरूर करवाएंगे। देखो नवमांश में धनु राशि में है, धनु राशि नवमांश मतलब ऐसे लग्न कुंडली के लाभ भाव की राशि है, तो लाभ के लिए अच्छा प्रभाव देती है ये। तो इसलिए देखने को मिलेगा कि सूर्य की दशा में मान सम्मान, तरक्की, प्रमोशन और अन्य का सहयोग, सपोर्ट और साथ में ये देखने को मिलेगा कि अच्छा लाभ की प्राप्ति होंगी। सूर्य की दशा मतलब अच्छी रहेंगी, सूर्य अच्छा प्रभाव देगा। सूर्य यूं भी यहाँ पर भी मतलब सूर्य भी राहु के नक्षत्र में, तो आ, कोई विशेष खराबी नहीं आ रही, संबंध उसका भी ऐसा ही आता है। लेकिन चूंकि सप्तम का भी स्वामी है, थोड़ी एफर्ट ज्यादा मतलब ज्यादा लगाने पड़ेंगे, अन्य के सपोर्ट में कई बार धोखे वाली स्थिति भी आएंगी, लेकिन फिर भी आगे बढ़ने के लिए प्रभाव अच्छा रहेगा, मान सम्मान अच्छा मिल पाएगा, तो वो स्थिति यहाँ पर अच्छी नजर आती है। इसके बाद हम चलते हैं अब दूसरी कुंडली की ओर। दूसरी कुंडली आप देख पा रहे हैं, ये वाली कुंडली, ये एक युवक की कुंडली है, और युवक की कुंडली को अगर हम देखें तो यहाँ लग्न मिथुन है, राशि इसमें सिंह राशि बनती है। मिथुन लग्न सिंह राशि थोड़ा सा यहाँ पर एक प्रकार से एक पेच है। क्या है कि आप देखेंगे तो यहाँ पर जो मिथुन राशि है अधिक सोचने वाली राशि है, और अब वो सोचने में पॉजिटिव नेगेटिव सब सोच सकते हैं, लेकिन सिंह राशि में पॉजिटिविटी है। लेकिन एक बात है कि अगर सिंह राशि का प्रभाव मजबूत नहीं रहा, मतलब इन्होंने अपने आप को पॉजिटिव नहीं रखा, ये नेगेटिव रहे, थोड़ी चिंता अधिक करने वाले रहे, तो ऐसी अवस्था में ये शनि और ये जो मिथुन राशि का मिथुन लग्न का प्रभाव है, इनको नेगेटिव करेगा, चिंतित करेगा, टेंशन में डालेगा, जो इनके लिए खराब हो जाएगा फिर। इसीलिए यहाँ जरूरी वाली बात क्या है कि इनको अपने सूर्य को बलवान रखना है। सूर्य यहाँ दिखता अच्छा है लेकिन बलवान इतनी मजबूती वाली स्थिति में नहीं है। ये आलस दे सकता है, लापरवाही दे सकता है, कार्य को लेकर के चिंता दे सकता है और थोड़ा कमजोरी प्रदान ज्यादा करने वाली स्थिति में आता है। ये बुध भी देखेंगे आप, लग्न का स्वामी लाभ में है, लाभ के दृष्टिकोण से, करियर में आगे बढ़ने के दृष्टिकोण से इसका प्रभाव मैं बहुत अच्छा कहूंगा कि ठीक है, यहाँ पर ये आगे अच्छा ही परिणाम देने का काम करेगा, उसके लिए खराब नहीं है। लेकिन एक बात ये आती है कि इसमें अगर आप देखेंगे तो ये बुध यहाँ पर आ, मतलब ये मतलब केतु के ही नक्षत्र में है और राहु केतु के साथ में भी है। ऐसी अवस्था में आप क्या देख पाएंगे, इसी अवस्था में जातक को बुध से जुड़ी समस्या हो सकती है। यानी बुध क्या है, वाणी का कारक है, बुध स्किन का कारक है, तो इनमें समस्याएं देने की स्थिति ये बना सकता है, इनमें प्रॉब्लम जरूर दे सकता है। फिर इसके अलावा देखो यहाँ शुक्र मंगल का योग भी है, तो ये पहले तो मिथुन लग्न, मिथुन लग्न का काम क्या है, ये भोग विलास में बहुत ज्यादा लिप्त करवाता है। नक्षत्र शुक्र का नक्षत्र पूर्वा फाल्गुनी, ये भी फिर वैसा ही प्रभाव हो गया। इसके अलावा शुक्र मंगल जो है ये नैतिक और अनैतिक दोनों ही प्रकार के संबंधों में जोड़ने का काम कर देता है। तो ये अगर हम देखें इसे, अगर ऐसे मोरलिटी के लिए देखें, नैतिकता के लिए देखें तो खराब तो है ये योग, क्योंकि ऐसी अवस्था में आप देख पाएंगे कि शुक्र मंगल का योग यहाँ व्यक्ति को भटकाने का काम कर सकता है, चारित्रिक रूप से कमजोर कर सकता है। और ऊपर से फिर क्या है कि जैसे सूर्य पर शनि की दृष्टि भी है तो ये क्या करता है, ये एक काम करता है कि व्यक्ति को अपमानित करवाता है, व्यक्ति की बदनामी होती है। अब बदनामी अगर व्यक्ति कुछ ना करे और फिर हो जाए तो कोई समस्या नहीं कि ठीक है, उसे ज्यादा उसका कुछ, कुछ बोलना नहीं पड़ेगा किसी को, लेकिन किसी स्त्री के कारण बदनामी होने का योग ये बनाता है। यहाँ शुक्र विशेष पीड़ित है क्योंकि मंगल के साथ तो है ही, शनि और राहु के बीच भी है, तो ये समस्या वाली स्थिति इनके लिए कि ये खराब प्रभाव देता है। और ऊपर से नवमांश में शुक्र कुंभ राशि में जा रहा है। कुंभ राशि का मैंने बताया था कि शनि की राशियों में कुंभ में या फिर मकर में अगर नवमांश में शुक्र चला जाए तो ये ग्रह क्या करता है कि ये इनको अन्य से जोड़ता है, लेकिन वो कई बार ऐसे स्थान में जोड़े जहां पर मतलब लड़की की उम्र बड़ी हो, आयु अधिक हो, ऐसी सब बातें देखने को मिलती है। तो इसलिए क्या है कि ये इनको थोड़ा अपमानित करने वाला प्रभाव दिला सकती है, तो इसलिए इनको उससे बचना चाहिए। क्योंकि देखो इसमें एक बात क्या है, पंचम का स्वामी शुक्र बारहवें में है अपनी राशि में, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, मंगल के साथ में है, लेकिन साथ में ये सप्तम से कोई संबंध नहीं है इसका। मतलब क्या है कि ये जुड़ेंगे तो सही, ये बात पक्की है कि चलो ये जुड़ जाएंगे, संबंधों में जुड़ जाएंगे, वो नैतिक और अनैतिक को किसी प्रकार के जुड़ गई है। लेकिन होगा क्या कि इनको जो एक लव मैरिज वाला प्रभाव मजबूती से जल्दी मिल जाना चाहिए, उस पर रुकावटें आएंगी। हो सकता है कुछ बार तो धोखा भी मिले, क्योंकि विवाह जल्दी का योग तो है, है नहीं यहाँ पर, थोड़ा पंच, सप्तम पर सप्तमेश पर शनि की दृष्टि लगभग लगभग भी अगर जल्दी भी देखे इसमें, हाँ ये है कि देखो शनि का काम है, एक बात ये देखने को मिली कि जीवन में बाईसवें वर्ष में और छब्बीसवें वर्ष में ये शनि एक्टिवेशन बहुत बढ़िया लाता है, लग्न का शनि विवाह को लेकर के। लेकिन अधिकतर क्या देखने को मिला कि वो आयु में कई बार टाल देते हैं कि नहीं इतनी जल्दी तो क्या करना है। तो ऐसी अवस्था में देखने को मिला कि वो बत्तीस, तैंतीस या पैंतीस वर्ष की आयु तक भी बात चले जाती है, तो वो बात यहाँ पर अधिक बढ़ रही है। अब ये बात जरूर है कि अब जिस तरह के क्षेत्र से अगर ये आते होंगे, जैसे ऐसा है कि ग्रामीण क्षेत्र है, ज्यादा देर नहीं करते, जल्दी करते थे, तो वो छब्बीस वर्ष वाली आयु कई बार मतलब होता है कि उस समय हो भी जाता है लग्न में शनि होने के बाद भी। लेकिन फिर भी योग तो कमजोर है, गुरु वक्री भी है, तो थोड़ी रुकावटें हैं इसमें विवाह को लेकर। ऐसी अवस्था में प्रेम विवाह के योग में कमजोरी है, हाँ पहचान में होने की संभावना है। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया है सप्तम का स्वामी जब तीसरे में होगा तो एक ही बात दर्शाएगा कि ऐसी अवस्था में इनके रिलेटिव, जान पहचान का व्यक्ति, कोई मीडिएटर रिश्ता बताएगा। कई बार ऑनलाइन, ऑनलाइन से भी आता है रिश्ता, आ, कोई मतलब मेट्रोमोनियल साइट वगैरह से, लेकिन कई बार अधिक देखने को मिला कि सप्तम का स्वामी तीसरे में होने पर ये वर्गोत्तम ही है, नवमांश में भी आप देखेंगे वहीं पर है, तो ऐसी अवस्था में प्रबल हो जाता है कि ऐसे में इनको कोई रिलेटिव, जान पहचान का व्यक्ति रिश्ता बताए।
संभव ये भी है कि मतलब पहचान में निकला है, लड़की मतलब पहचान में रहे, क्योंकि देखो गुरु गुरु शुक्र एक दूसरे को देखते हैं। ये भी संभव है कि देखो शुक्र मंगल का योग है, लव मैरिज के लिए प्रभाव तो है, लेकिन वो कुछ रुकावटों के बाद है। तो ऐसे में कई बार क्या देखने को मिला कि हो नहीं रही थी, रुकावटें बहुत आ रही थी, उसके बाद भी ये मतलब लगे रहे प्रयास में और बाद में जाकर के मतलब ऐसी कोई पहचान में थी, घर परिवार वालों की पहचान में थी, तो वो घर परिवार वालों ने मिल करके लव मैरिज तो नहीं, लेकिन वो साथ में जुड़ करके वो लव कम अरेंज मैरिज बोल सकते हैं उसे, वैसी बनाकर उसे फिर विवाह किया गया। वो वाली बात यहाँ पर अधिक बढ़ती है और वो स्थिति इसमें ज्यादा लागू होती नजर आ सकती है, जो इसमें कुंडली में प्रभाव इस तरह का दे भी रही है। तो इसी स्थिति में यही कहा जा सकता है कि यहाँ जो ग्रहों का प्रभाव है लव मैरिज के लिए जरूर कमजोर जरूर है, आ, लेकिन ये है कि उसमें हाँ अगर नैतिक रूप में आगे बढ़ेंगे तो मैं खराब नहीं समझता। नैतिक रूप से मेरा मतलब यही है कि अगर मतलब एक ही जगह पर ध्यान है और वहीं पर आगे बढ़ने की सोच रहे हैं और वहीं पर फिर अपने संबंधों को लेकर पूरी तरह से ये मतलब सतर्क भी है और साथ में मतलब अडिग भी है कि हाँ मतलब यहीं पर मुझे आगे विवाह करने पर विचार करना है, तो फिर मैं समझता हूँ अच्छा है। नहीं तो जैसा मैंने कहा ये मिथुन लग्न भी और ये शुक्र मंगल की स्थिति भी बारहवें भाव की वृषभ राशि की विशेषकर, हाँ अन्य राशि होती मैं बात बदल देता है यहाँ पर, क्योंकि अन्य राशियां कई बार मतलब जैसे अगर सिंह राशि हो, सिंह राशि में प्रभाव नहीं है, ऊर्जा नहीं है कि वो उनको मतलब उस क्षेत्र में ले जाए, तो इसलिए हर बार वैसा प्रभाव नहीं आएगा। लेकिन चूंकि यहाँ पर वृषभ राशि है तो वृषभ राशि ज्यादा एनर्जी बढ़ा देती है उस तरह की स्थिति में, तो इसलिए यहाँ पर खराब प्रभाव या फिर भटकाने वाला प्रभाव मिलने की संभावना ज्यादा रहती है। तो इसी स्थिति में यही कोशिश करना चाहिए यहाँ पर कि अपने से ये कोशिश करें कि सही स्थिति में आगे बढ़े और जहां भी बढ़े वहां फोकस रहे कि हाँ बस यहीं पर आगे बढ़ना, यहीं विवाह करना है, दूसरी जगह पर ध्यान नहीं लगाना है। विवाह के बाद भी, विवाह के पहले भी यही बात ध्यान रखकर चलेंगे तो इनके लिए अच्छा रहेगा। बाकी तो स्थिति ठीक ही है, चंद्रमा की भी दशा चल रही है। चंद्रमा हालांकि कोई प्रमुख ग्रह तो नहीं होता, लेकिन फिर भी सिंह राशि में विराजित है, कुंडली के तीसरे भाव में विराजित है, जहां इतना अच्छा प्रभाव नहीं, लेकिन दिग्बल के पास में है। और यहाँ आप देख पा रहे हैं गुरु के साथ में भी है, गुरु चंद्रमा का योग भी है, तो ठीक है, स्थिति कोई विशेष खराब प्रभाव नहीं है चंद्रमा का, चंद्रमा अच्छा ही प्रभाव देने वाली स्थिति में है। हाँ ये है कि देखो नवमांश के पंचम में है, ये भी यही दर्शाता है कि प्रेम में धोखा मिलेगा इनको, तो वो बात है यहाँ पर जब ज्यादा प्रभाव हो तो थोड़ा सोच विचार कर आगे बढ़ना चाहिए। अभी देखो चंद्रमा में बुध चल रहा है, बुध तो अक्टूबर तक है, बुध भी देखे तो लग्न के अंदर है नवमांश के, तो नवमांश के लग्न के अंदर बैठा ग्रह जोड़ता है किसी से, लेकिन वो खराबी भी देता है। अभी यहाँ पर देखो मंगल लगने वाला है, मतलब मंगल की दशा लगने वाली है, मंगल ब्रेकअप को, अलगाव को, दूर दूरी को अधिक बढ़ाने का काम करता है, तो वो थोड़ा नकारात्मक है इसमें। और केतु का काम भी हालांकि इतना कोई मतलब पॉजिटिव नहीं होता, केतु पंचम में ही है तो केतु का काम भी अलग करना है, काटने का है। केतु यानी सीजर की तरह केतु का काम है काट देना, तो पंचम भाव जो रिलेशन वगैरह बने उसको काटने का काम केतु भी कर सकता है। तो वो चीजें एक दो बार जीवन में बनेगी, लेकिन फिर यह है कि अगर कोशिश फिर भी जारी रही इनकी तो संभव ये भी है कि इनका विवाह जो है अपनी इच्छा से, लेकिन घर परिवार वालों की मर्जी से और सबका साथ होने के बाद फिर विवाह हो, ये बातें देखने को ज़्यादा मिल सकती है। बाकी तो ओवरऑल कुंडली का प्रभाव जिस तरह का है वो अच्छा प्रभाव दे रही है, पर बुध कमजोर हो रहा है इस कुंडली में, क्योंकि जैसा मैंने कहा राहु केतु के साथ लग्नेश का जाना जीवन में उतार चढ़ाव को, परेशानियों को बढ़ाता है। ऊपर से बुध बैठा भी केतु के ही नक्षत्र में है, तो जो इतनी अच्छी बात नहीं है। ये रोगों के लिए भी और जीवन में खराबी के लिए प्रभाव भी देता है। तो ऐसी अवस्था में क्या करना चाहिए, बुध के लिए इनको एक काम करना चाहिए कि गणेश जी की आराधना करनी चाहिए जितनी अधिक हो सके। कुंडली में दूसरा कोई काम नजर नहीं आता, गणेश जी की पूजा शुक्र मंगल की एनर्जी को भी ठीक करेंगी, बुध राहु के प्रभाव को भी ठीक करेंगी और सारा असर इनको जीवन में अच्छा मिलेगा। तो एक ही काम करें, बुध का रत्न पहनना, पर, मतलब पन्ना रत्न, रत्न जो होता है वो धारण करना इसमें अच्छा रहेगा। क्रिएटिविटी बढ़ेंगी, आगे बढ़ने वाला प्रभाव बढ़ेगा, मैनेजमेंट बढ़ेगी, तो वो चीज भी बढ़ जाएंगी इसके अंदर। दूसरे नंबर पर अपनी बुद्धि से आगे बढ़ पाएंगे, सही डायरेक्शन में बढ़ पाएंगे और साथ में मतलब बुध के बलवान होने से हेल्थ के लिए, वाणी के लिए, लोगों से जुड़ने के लिए, कोई भी नौकरी वगैरह में आगे लगने चाहे उसके लिए प्रभाव अच्छा बनेगा, मतलब आगे उन्नति मिल पाएंगी उससे इनको। तो वो स्थिति में समझता हूँ अच्छी रहेंगी। शुक्र मंगल बारहवें में है, वैसे तो बारहवें भाव से भी लाभ करवाते हैं, खाने से जुड़ी चीजों से लाभ करवाते हैं। व्यक्ति मतलब ऐसे विदेश से जुड़ना चाहे, फॉरेन कंपनी से जुड़ना चाहे, कोई खराबी वाला प्रभाव नहीं रहता, अच्छा रहता है। और बिल्कुल तीसरा भाव जो होता है मीडिया का भी, ऑनलाइन कार्यों का भी है, तो वहां से भी कोई स्थिति खराब नहीं रहती। तो ओवरऑल कुंडली को देखा जाए तो कम से कम करियर के लिए प्रभाव ठीक है, अपने काम से नाम भी अच्छा बना लेंगे। सूर्य गुरु का परिवर्तन है यहाँ पर, अच्छा है ये योग, खराब नहीं होता। तो तरक्की के लिए तो ठीक है स्थिति, बस यही कोशिश करें कि इसमें अपने सही डायरेक्शन में सही एक जगह दिमाग लगाकर आगे बढ़े, अपने आप को व्यस्त रखे, जिससे क्या होगा कि कम से कम गलत कार्यों की ओर और गलत आदतों की ओर इनका ध्यान नहीं जाएगा। तो अपने आप को किसी न किसी चीज में व्यस्त रखे, कुछ ना कुछ सीखते रहे, कुछ लर्निंग करते रहे, तो अच्छा रहेगा इनके लिए। बाकी तो कुंडली का कम से कम प्रभाव जीवन में लाभ के लिए, तरक्की के लिए तो अच्छा है ही, धीरे धीरे उन्नति भी अच्छी मिलती रहेगी, तो प्रभाव ठीक है मतलब। बाकी तो प्रिय दर्शकों, अगर आप इन दोनों कुंडली के विषय में कुछ बताना चाहे आप बता सकते हैं। बाकी अगर आप भी अपनी कुंडली का अध्ययन करवाना चाहे तो आप बिल्कुल बिना किसी संदेह के डिटेल से जो है अपनी कमेंट अवश्य कर दे, जिससे आपको उनका उत्तर आगे आने वाले जब चयन हो जाए उनका तो रविवार को दिया जा सके। बाकी आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।